Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं, मैं कृष्णा आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास 4 की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड से chapter 15 from market to home. तो सबसे पहले ये टॉपिक जो स्टार्ट होता है इस चैप्टर के अंदर वो है डे एट नाइट, यानी कुछ लोग तो दिन में अपना काम शुरू करते हैं, बट कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अर्ली मॉर्निंग यानी कह सकते हो नाइट में ही अपना काम स्टार्ट कर लेते हैं, उनके लिए वो डे हो जाता है। तो इस वजह से यहाँ पे जो टाइटल है, टॉपिक है, जैसे आप ये देख रहे हो डे एट नाइट। तो एक स्टोरी है वेजिटेबल सेलर की, बाकी हम डिटेल में पढ़ेंगे, समझेंगे कि क्या है स्टोरी, क्या होता है इसके अंदर, डिटेल में जानेंगे। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो ताकि मुझे ऐसा लगे कि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो मैं आपके लिए और ज्यादा वीडियो लेके आऊं। ठीक है, तो स्टार्ट कर ले, कर लेते हैं स्टोरी को। My name is Vaishali, my father is a vegetable seller, my whole family अम्मा, भैया, Chhotu and I help him with his work. अच्छा, ये एक बच्ची है स्टोरी के अंदर जिसका नाम है वैशाली। उसके फादर जो है वेजिटेबल सेलर है, यानी सब्जी बेचने वाले हैं। उसकी जो पूरी फैमिली है जिसके अंदर उसकी मम्मी जिसे अम्मा बोला जा रहा है, भैया उसका भाई है, छोटू और वो खुद, ये सबके सब फैमिली मेंबर है और सब लोग हेल्प करते हैं अपने फादर को उसके काम में, यानी जो सब्जी बेचने से रिलेटेड जो काम होता है, जैसे आप यहाँ फैमिली देख भी रहे हो, इस पूरी फैमिली में सब लोग मिलकर के काम कर रहे हैं। जैसे इसके फादर सब्जी को थोड़ा सा अरेंज कर रहे हैं, इसकी मम्मी भी कुछ ऐसा काम कर रही है, भाई कुछ लेके आया हुआ है और छोटा भाई भी कुछ कर रहा है, यानी पूरी फैमिली इन्वॉल्व है इस अपने इस एक्टिविटी में, अपने इस काम के अंदर। ऐसा आपके घर में भी होता होगा कि कुछ काम आपके घर में किया जाता होगा जहां पूरी फैमिली मिलकर के काम करती होगी। तो सेम यहाँ वैशाली की फैमिली में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। Can you guess at what time we begin our work? फिर वो आपसे पूछ रहे हैं कि आप क्या गेस कर सकते हो कि हम लोग ये काम करना कब स्टार्ट कर रहे हैं? At 3 o'clock in the morning. और ये लोग अपना काम जो शुरू करते हैं अर्ली मॉर्निंग 3 ओ क्लॉक, यानी कि सुबह के 3 बजे ये लोग अपना काम करना स्टार्ट करते हैं। व्हेन मोस्ट, यानी कि जब तक उस टाइम की अगर बात करें, अर्ली मॉर्निंग की बात करें तो most people are fast asleep, ज्यादातर लोग क्या होते हैं उस टाइम सो रहे होते हैं। We start our work, our day work began when बाबूजी, इनका जो दिन है वो बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग में स्टार्ट होता है 3 बजे, तब जब बाकी लोग क्या कर रहे होते हैं, सो रहे होते हैं। तो उस टाइम इसके जो पापा हैं, इनके जो फादर हैं, जैसे यहाँ बाबूजी बोला जा रहा है, क्या our day work began when बाबूजी, अम्मा, भैया and I take out the previous day's vegetable from the gunny bag and basket. ये लोग 3 बजे काम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कि जो भी इनका प्रीवियस डे का जो वेजिटेबल है, यानी लास्ट डे को जो इन्होंने सेल वगैरह किया था उसमें जो भी सब्जी वगैरह बच जाती है, तो पहले उस बास्केट को निकालते हैं, उस बैग को बाहर निकालते हैं। This is, this is to prepare for the bringing the fresh vegetable from the mandi. अच्छा, ये इसलिए करते हैं ताकि वो चेक करते हैं कि कल का कौन कौन सी सब्जी है जो बच गई है, पहले उनको आइडेंटिफाई करते हैं और फिर उसके अकॉर्डिंग ये डिसाइड करते हैं कि भी आज के दिन यानी कि फ्रेश वेजिटेबल कौन कौन सी इन्हें सब्जी मंडी से लेके आनी है, तब ये लोग आपस में डिसाइड करते हैं। Sometime Chhotu also help us, तो इसका जो छोटा भाई है ये भी इनके इस काम करने में हेल्प करता है। यानी कि इस पिक्चर में ये जो बच्ची दिखाई दे रही है ये तो वैशाली है और ये इसके भैया है, ठीक है, ये इसका छोटा भाई छोटू है, ये इसके फादर है और ये इनकी मदर है। ये सब लोग क्या कर रहे हैं मिलकर के सुबह अर्ली मॉर्निंग, जैसे आप देख भी रहे हो कि अभी नाइट हो रहा है इस टाइप का लग रहा है, और ये लाइट ऑन करके ये लोग सब लोग क्या कर रहे हैं भी सब्जी वगैरह अरेंज कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं कि कौन कौन सी सब्जी इनके पास है, कौन सी इन्हें मंडी से लेके आनी है। तो कभी कभी जो छोटा भाई भी इस काम में इनकी हेल्प करता है, ये वैशाली बता रही है। As we finish doing this and are having some tea, we hear that horn of tempo. अच्छा, जब ये लोग ये सारा काम कंप्लीट कर लेते हैं तो इनके घर के पास जो टेम्पो आता है, टेम्पो की आवाज आती है। It is the time for बाबूजी, भैया, चाचू and some other from street to leave for mandi. और जब ये टेम्पो का जो हॉर्न यानी उसका जब साउंड आता, आवाज आता है, तो जितने भी लोग होते हैं जो वेजिटेबल सेलर है, सबके सबके लिए ये एक तरह से अलार्म होता है कि चलो भाई अब मंडी चलते हैं और सब्जी लेके आते हैं। तो इसके घर में उसके फादर यानी बाबूजी, उसके भैया और उसके जो चाचू हैं वो सब लोग कहाँ जाते हैं, मंडी जाते हैं ताकि वहां से सब्जी ला सके। यानी कि गली में और भी इस तरह के लोग हैं, फैमिली है जो सब्जी वगैरह बेचती है उनकी तरह, वैशाली की फैमिली की तरह। अच्छा, अब आपके लिए क्वेश्चन ये है, सबसे पहले जो फर्स्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का वो ये है, does anyone in your house have to get up very early? What time does he or she get up? Why do they need to get up so early? अच्छा, क्वेश्चन ये है आपके लिए कि आपके घर में भी, जैसे वैशाली की फैमिली की बात करें तो 3 A M early morning ये लोग सो के उठते हैं और अपना काम शुरू कर देते हैं। तो इसी तरह से आपसे पूछा जा रहा है कि इन योर हाउस, कि आपके घर में भी कोई बहुत अर्ली मॉर्निंग सुबह उठता है क्या? पहले तो ये पूछा जा रहा है। अगर उठता है तो ही शी जो भी है उसका नाम बताओ कि कौन इतनी अर्ली मॉर्निंग उठता है। फिर नेक्स्ट पूछा जा रहा है why do they need to get up so early, और उन्हें इतनी सुबह सुबह उठने की इतनी जल्दी क्या है, क्या जरूरत है इतनी सुबह सुबह उठने की, कारण यानी रीजन क्या है वो भी आपको बताना है। तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट है वो कहेंगे सर मेरी मदर या फिर ग्रैंड मदर अर्ली मॉर्निंग उठती हैं और घर को क्लीन वगैरह करना, कुकिंग वगैरह करना, इन सारे काम के लिए उठती हैं। या फिर हो सकता है कि जो आपके फादर हो वो भी अर्ली मॉर्निंग उठते हो, एक्सरसाइज वगैरह करते हो। तो आप लोग क्या कर सकते हो, अपनी मदर के अकॉर्डिंग भी आंसर लिख सकते हो, अपने फादर के अकॉर्डिंग भी आंसर लिख सकते हो। ठीक है, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, फादर के अकॉर्डिंग आंसर लिखवा रहा हूँ। ठीक है, तो आंसर वन जो है फर्स्ट क्वेश्चन का कुछ इस तरह से लिख सकते हो, yes my father get up early, कि जो, जो मेरे जो पापा हैं, मेरे फादर जो है वो सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग सो के उठ जाते हैं। He gets up by four thirty A M, यानी कि सुबह के फोर थर्टी। किसी किसी के फादर हो सकता है फोर ओ क्लॉक भी उठते होंगे, है ना, किसी किसी के पापा हो सकते हैं फाइव ओ क्लॉक उठते होंगे। तो जो भी जिसके भी पेरेंट्स जितने बजे उठते हैं अपने पेरेंट्स से टाइम पूछ करके वो टाइम लिख सकते हो। मैंने यहाँ फादर के बारे में लिखा है, आप चाहो तो मदर के बारे में भी ये चीज मेंशन कर सकते हो। और फादर क्यों उठते हैं वो रीजन बताना है कि he gets up by 4:30 AM for gym to stay fit, मतलब वो फिट रहने के लिए, हेल्दी रहने के लिए, जिम जाके एक्सरसाइज करने के लिए अर्ली मॉर्निंग सो, सो करके उठते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर बहुत इजीली लिख सकते हो। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, स्टोरी में आगे क्या होता है। तो आगे नेक्स्ट टॉपिक जो है आपके लिए प्रिपेयरिंग फॉर द डे, यानी कि सबसे पहले तो ये अर्ली मॉर्निंग उठ करके अपना काम शुरू करते हैं, फिर दिन का जो भी काम होता है उसको स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो बच्ची है वैशाली, वो बोलती है while Babuji is away, Amma, Chhotu and I put the previous day's vegetable on gunny bag. अच्छा, जब इसके फादर, अ, मंडी चले जाते हैं, मंडी मीन्स होता है बिग वेजिटेबल मार्केट आप बोल सकते हो काइंड ऑफ, जहां पे बहुत ज्यादा सब्जी वगैरह बिकती है और जो भी वेजिटेबल सेलर होते हैं वहां से सब्जी वगैरह लेके आते हैं। तो जब इसके फादर सब्जी वगैरह लेने चले आते हैं, फ्रेश वेजिटेबल लेने चले जाते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, यानी कि इसकी मम्मी, इसके भाई और बाकी लोग क्या करते हैं कि जो भी प्रीवियस डे का जो बाकी जो मटेरियल है सब्जी वगैरह उसको अरेंज करते हैं, देखते हैं कि उसके में से कोई खराब तो नहीं है, फ्रेश है तो ठीक है, खराब है तो उसको फिर अलग करते हैं। तो ये सारा काम करते हैं। तो उसी के बारे में यहाँ बताया जा रहा है कि हम लोग सबके सब मिलके क्या करते हैं कि प्रीवियस डे का जो वेजिटेबल है उसे अरेंज करते हैं प्रॉपर तरीके से and sprinkle some water on them, और देखते हैं अगर कुछ खरा गंदा वंदा लग गया तो पानी वानी भी छींटने का काम करते हैं। बाय 6:30 AM, यानी कि सुबह के 6:30 बजे, बाय 6:30 AM Babuji is back from the mandi with basket and sack full of fresh vegetable. फिर उसके बाद क्या करते हैं, इसके फादर जो है 6:30 तक, यानी कि 3 ओ क्लॉक तो ये लोग, अ, सुबह सो के उठ के अपना काम शुरू करते हैं। फिर इसके फादर मंडी चले जाते हैं। उसके बाद 6:30 पर इसके जो फादर हैं वो क्या करते हैं, अ, मंडी से सब्जी वगैरह लेकर के बोरी भर के, ब-, बोरी भर करके कह सकते हो, डलिया वलिया भर करके, यानी कि ये बास्केट वगैरह अच्छे से भर करके, बोरी वगैरह भर करके पूरा का पूरा जो वेजिटेबल है वो लेके आते हैं। ठीक है, वो वेजिटेबल इसलिए लाते हैं ताकि वो वेजिटेबल को सेल कर सके, उसे बेच सके। At that time our house looks more like a small vegetable market. तो वैशाली कह रही है इस टाइम ऐसा माहौल हो जाता है कि हमारा जो घर है, यानी आवर हाउस कहती है, वो भी ऐसा लगता है एक काइंड ऑफ एक स्मॉल वेजिटेबल मार्केट हो गया, यानी कि खूब सारी सब्जी होती है हमारे घर में। ऐसा देख के लगता है कि एक सब-, सब्जी की एक, अ, मंडी हो गई या सब्जी का एक बाजार हो गया, इस टाइप का देखने का लगता है। There are brinjals, potato, tomatoes, okra, okra means lady finger और भिंडी आप कह सकते हो, pumpkin, gourd, chillies and many other vegetables are all around. तो उनके घर में सब्जी कौन कौन सी आती है उसके बारे में बता रही है कि ब्रिंजल आ जाता है, पोटैटो आ जाता है, टमाटो भी आ जाता है, भिंडी यानी लेडी फिंगर भी आ जाता है, पंपकिन आता है, गॉड भी आ जाता है, ठीक है, चिलीज, चिली मिर्च वगैरह भी आ जाते हैं, और भी बहुत सारे जो वेजिटेबल है इसके फादर लेके आते हैं। Every day ये ऐसा नहीं कि एक दिन दो दिन, बल्कि इनका ये रोज का काम है। रोज की रोज ये लोग क्या करते हैं, इस तरह से सब्जी वगैरह लेके आते हैं। पहले चेक करते हैं कि कौन कौन सी सब्जी इनके पास है, अगर फ्रेश वेजिटेबल नहीं है तो फिर उस दिन जो भी खत्म हो जाती है, जो भी सेल आउट हो जाती है, उसको लेके आ जाते हैं। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। Everybody help helps in sorting the vegetable. और घर में जितने भी मेंबर है सबके सब सब्जी को अरेंज करने में, उसे शॉर्ट करने में, एक तरह से क्लासीफाई करने में कि भिंडी एक जगह लगेगी, आलू एक जगह, टमाटर एक जगह, सब कुछ अरेंज करने में हेल्प करते हैं। The vegetables which are not fully ripe and ready to sell are kept aside. अच्छा, वो सारे वेजिटेबल जो कच्चे होते हैं, ठीक है, या फिर कोई ऐसा हो जाता है कि भी जो मतलब एक तरह से कह सकते हो जो अच्छे से पके हुए नहीं है या फिर कोई खराब हो रहा है, तो उन सबको अलग रखा जाता है, ठीक है, ध्यान से। यानी कि घर में क्या होता है कि कौन से वेजिटेबल कच्चा है उसको अलग कर दिया, कौन सा खराब हो गया उसको अलग कर दिया, कौन सा आज बेचने जाने वाले हम लोग वो डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये सारा काम ये लोग सब लोग पूरी फैमिली मिलके करते हैं। We have to sort the vegetables fast, और हमें ये जो काम है बहुत जल्दी जल्दी करना होता है। So as to reach the bazaar as early as possible. ये इसलिए ऐसा जल्दी जल्दी करते हैं ताकि जो market में है, ठीक है, जल्दी से जल्दी पहुंचा जा सके। अगर देर करेंगे तो क्या होगा कि जो कस्टमर होंगे किसी और से ले लेंगे, फिर इसके फादर जो वेजिटेबल सेलर है इनसे कोई सब्जी नहीं लेगा, तो फिर इनका तो नुकसान हो जाएगा। इसलिए ये पूरी की पूरी जो फैमिली है थ्री ओ क्लॉक बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग सो के उठती है। फिर इसके फादर मंडी वगैरह चले जाते हैं, पापा तो सब्जी लेने चले गए फ्रेश वेजिटेबल, लेकिन फिर भी पूरी फैमिली क्या कर रही है, अभी भी ये शॉर्टिंग का वर्क जो है, यानी कि सब्जी वब्जी को ठीक से अरेंज करने का काम कर रही है। जैसे ये देख सकते हो वैशाली कर रही है, वैशाली का जो भैया है वो भी कर रहा है, और कभी कभी छोटू भी कर लेता है ये काम। तो ये बता रही है सब लोग मिलकर के ये काम कर रहे हैं। फिर उसके फादर जब आ जाते हैं तो इनको जल्दी जल्दी तैयार करके अरेंज करके दे देते हैं ताकि ये लोग जा सके इसके फादर सब्जी बेचने के लिए, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या होता है। बाय सेवन ओ क्लॉक, यानी कि सुबह के सात बजे, यानी सेवन ए एम की बात की जा रही है। बाय सेवन ओ क्लॉक बाबूजी arrange all the vegetable on the hand cart and leaves for the bazaar. जब सुबह के सात बज जाते हैं तो इसके जो फादर है, ठीक है, यानी वैशाली फादर, उसके जो बाबूजी हैं वो क्या करते हैं, जो भी उनका पास ठेला है, जो गाड़ी है, इसके अंदर वो सबको अच्छे से अरेंज कर लेते हैं एंड लीव फॉर द बाजार, और घर से बाजार की तरफ चले जाते हैं। पहले मंडी से सब्जी लाते हैं, फिर अरेंज करते हैं, उसके बाद जो भी वेजिटेबल market घर के आसपास है वहां जाके इसके फादर सेल करना स्टार्ट करते हैं। जैसे आप ये पिक्चर देखोगे, पिक्चर में आपको दिख रहा होगा कि सारी सब्जी यहाँ पे प्रॉपरली अरेंज है, अलग अलग सब्जी अलग अलग बास्केट में रखी गई है। और इधर देख सकते हो कि सुबह के टाइम न्यूज़पेपर वाला जो है ये न्यूज़पेपर थ्रो कर रहा है, यानी कि बहुत सुबह सुबह, सुबह के सात बजे इसके फादर घर से निकल जाते हैं। ही से that if he is late then his regular buyers may buy their vegetable from someone else. अच्छा, इसके फादर कहते हैं कि अगर मैं टाइम से नहीं पहुंचूंगा, अगर हम बाजार टाइम से नहीं पहुंचेंगे, लेट हो जाएंगे, तो इसके जो रेगुलर बायर हैं, जो इससे सब्जी खरीदते हैं, मींस इसके जो रेगुलर कस्टमर हैं, वो क्या करेंगे कि जो सब्जी वगैरह है किसी और से परचेज कर लेंगे। तो जब किसी और से करेंगे तो भाई इनको नुकसान हो जाएगा, इसलिए वो जल्दी जल्दी करते हैं। एज सुन एज बाबूजी लीव्स, और जैसे ही इसके फादर निकल जाते हैं घर से सब्जी बेचने के लिए, I quickly get ready as I have to reach school by 7:30 AM। और उसके बाद वैशाली स्कूल के लिए तैयार होती है, क्योंकि उसका जो स्कूल का जो टाइम है वो कितना है, 7:30 AM है। 7 बजे इसके पापा चले जाते हैं सेवन ए से सेवन ए एम पर, और उसके बाद 7:30 बजे तक इसे अपना स्कूल पहुंचना होता है, इसलिए वो जल्दी से तैयार होती है और ब्रेकफास्ट वगैरह जो भी चीजें वो सारी चीजें वो कर लेती है। तो अभी हम लोग भी क्या करते हैं, अभी हम लोग भी इस स्टोरी को यहीं तक पढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है जो टॉपिक है, यानी जो, या जो वैशाली स्कूल चली जाती है और बाकी चीज क्या होता है, इसे हम करेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है, इसके सेकंड पार्ट में। तो सेकंड पार्ट में मैं जो स्टार्ट करवाऊंगा आपका टॉपिक वो होगा इन द बाजार, या फिर कह सकते हो इन द market. इस टॉपिक से हम लोग स्टार्ट करेंगे इसके सेकंड पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट में हम लोग इतना ही रखते हैं, बाकी करेंगे सेकंड पार्ट में। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। तो thanks for watching, bye bye.